आज मेरे लिए मत लड़ना अपने लिए लड़ना अपनी मर्यादा के लिए लड़ना लड़ोगे और इसके खांदाल में तो सूर भीरों के खुंद उड़ रहा है तो आगे पढ़ो और गार दो हैंकार की छाती में विजय का भगवा द्वाज हर हर महादेव आपको कैसे लेके लिए दिपूर इदंगल लगा ने पषसंद आया मुझी जरा भी नइब बुढ़े तो थोड़ा भी नहीं अमरावत में बहुत बढ़ी गलती कर दिए इतनी बढ़ी गलती है क्या बोलते माफी मांग्ने लाइक नहीं बिल्क्ल बक्वास पिक्चर है इक डा पर ना थे अपने पैसे बचाएं बक्वास मोवी रामायन का मजाग बना दिया और कुछ नीं केया थे कुछ नीं किया अजीब उजीब था कि डायलग हनुमान जी से राम जी से ऐसी डायलग कर सकता है कोई तेल तेरे बाप का आग भी तेरे बाप की और जलेगी भी तेरे बाप की अब ये ये जो डायलोग है जो हनुमान जी ने कहा है लंका दायन के सीक्विंस में तो लोग कह रहे हैं ये बहुत एक तरह से भड़कालू है और ओवर सिंप्लिफाइड है क्या हनुमान जी ऐसी से आया हूँ हमारे यहाँ दादियां नानियां जब कथा सुनाती थी तो एसे ही इसी भाषा में सुनाती थि जो रमायन है उस से कितनी हटकर है यह फिल्म और जो इनोंने बताया वो सब शामिल करने की कोशिश में कितनी हटी है एक इंच नहीं, एक सेंटिमीटर नहीं, एक मिलेमीटर नहीं, क्या हमने कोई अलग टेक लिया है? तो इसका सीधा जबाब ये है दिवांग जी, बिलकुल नहीं. जो रामायन लोगों ने सुनी है, पढ़ी है, देखी है, एक्जाटली वही रामायन है, कुछ भी ऐलग नहीं जब हम आदेपुरुष बना रहे हैं तो पहली बात तो दो-तीन चीज़ें में एक दम सपस्ट कर दूँ मैंने पहले भी कहीं है और अभी सपस्ट कर देता हूँ हमने रामायन नहीं बनाई है हम रामायन से प्रेरित हैं हमने रामायन नहीं बनाई है हम रामायन से प्रेरित हैं तुम लोग पहले थूखते हो और फिछाटते हो और समझते हो कि देश है चूपिया रामायन को हम जानते कैसे हैं, रामायन को हम वाचन परंपरा से जानते हैं और पठन परंपरा से जानते हैं, हम इसे कुछ ने पढ़ा है, कुछ ने सुना है, रामायन सुनाने का तरीका है ये एक, तुम चुलू बर पानी में जाके डूब के बाजाओ, अरे कहना क्या चाहते ये बिग्याय सिनमा, ये फिल्मों में कुछ नहीं रखा, ये सब भेंचोद मिलके पागल बना रहे हैं, हम कईचोद की बच्चे, ये राइटर से जादा मार्केटी भी घरिच कर रहे हैं